गूड मार्निंग फ्रेंड्स वेलकम बैक टो एचैनल माई क्यूट होम गाड़ा तो आज में आपको बहुती ब्यूटिफूल हैंगिंग बास्केट प्लांट टैटल वाइन के जो फ्लावर है वो दिखाने वाला हूं विंटर की शुरुआत होते ही टैटल वाइन में बहुत ब्यूटिफूल छोटे-छोटे वाइट कलर के जो फ्लावर है वो आपको देखने के मिल जाएंगे तो यह आप देख सकते हैं कि यह मेरी इस्टैटल वाइन है जिसको मैंने एक हेंगिंग बास्केट के अंदर जो है वो लगा रखता है और हेंगिंग बास्केट में यह प जरूर पैस करें तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह जो वाइट कलर के बहुत ही छोटे-छोटे फ्लावर आपको नजर आ रहे हैं यह है टाइटल वाइन के फ्लावर यह देखें कितने सुंदर है यह फ्लावर छोटे-छोटे तो यह आपको दिखा रहा हूं बहुत ही बीटिफूल छोटे-छोटे वाइट कलर के जो फ्लावर है वह टाइटल वाइन पर आपको नजर आ जाएंगे और इस टाइम जो टाइटल वाइन है वह पूरी तरह से ऐ ऐसे छोटे-छोटे वाइट कलर के जो फ्लावर है उनसे भर गई है तो मैं वह सभी फ्लावर जो है आपको दिखाने की कोशिश करता हूं कि कितने सारे जो फ्लावर है वह मेरी टाइटल वाइन पर आपको नजर आएगे तो देखें काफी छोटे-छोटे फ्लावर होते है और विंटर में क्या होता है कि फिलावर तो आई जाते हैं, इसके पत्तों का यो जो साइज हो लगाता, जो हो दों हो चला जाता है क्योंकि विंटर में यह लापनेशी में जाता है, ग्रोफ काफी कम देखने को इस के उपर बिलती है तो यह आप देख सकते हैं कि बेहती खुश्चूरत टर्टल वाइन के वाइट कलर के जो फ्लावर है वो होते हैं और देखी जब यह फ्लावर जो है वो मैच्चूर होने लगते हैं तो इनके अंदर शीड भी फॉर्म होते हैं तो शीड के कलेक्शन का वीडियो भी मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है तो वो भी आप देख सकते हैं आई बटन पर मैं इसका लिंक जो है वो जरूर दे दुगा यह देखे कितने सुन्दर सुन्दर और छोटे छोटे फ्लावर जो है आपको टल्टल वाइन पर नजर आ जाते हैं तो मेद करूंगा कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए कमेंट कीजिए शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले बैल आइकन जरूर प्रेस करें थेंक्स वर वाचिंग माइवीडियो